आदाब, मैं शिल्पा आप सबका इस्तकबाल करती हूँ NCERT के लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम में। और हम आज गुफ्तगू करने वाले हैं उर्दू कवायद की तदरीस के बारे में, मतलब कि Teaching of Urdu Grammar. और इस चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है प्रोफेसर मोहम्मद Faruq Ansari जी, जो कि NCERT के भाषा शिक्षा विभाग में प्राध्यापक के ओहदे पे कार्यरत है। बहुत बहुत स्वागत है सर।
क्यों?
तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अपने आज की चर्चा के विषय के बारे में। सर, उर्दू कवायद की बात हो रही है तो क्यों ना समझा जाए कि उर्दू कवायद कहते किसे हैं?
देखिए कोई भी ज़बान हो, चाहे वो मादरी ज़बान हो या गैर मादरी ज़बान हो या इलाकाई ज़बान हो, उसे सीखने समझने के लिए कुछ उसूल होते हैं, कुछ ज़ाब्ते होते हैं, कुछ कायदे होते हैं और इसी के मुताबिक ही उस ज़बान की इमारत तामीर होती है, यानी वो जो लैंग्वेज बिल्डिंग है उसी के मुताबिक होती है। तो इन्हीं सब की बिना पर जो है और ये सब मिल कर के जो है वो उर्दू कवायद कहलाते हैं, कवायद का नाम देते हैं। यानी मकसद ये है कि कवायद का इल्म ज़ुबान को सही बोलने, पढ़ने और लिखने में हमारी मदद करता है। तो ये बुनियादी हैसियत रखता है। आम तौर पर जो मादरी ज़बान जिनकी होती है इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते, क्योंकि ज़बान की जो बुनियादी खूबियाँ हैं, जो बुनियादी बातें हैं, वो जब वो ज़बान इस्तेमाल करते हैं, ज़बान बोलते हैं, तो वो ख़ुद ब ख़ुद उसमें शामिल हो जाती है। लेकिन जब हम आ, उसकी बारीकियों की तरफ जाते हैं या उसके ऐसे पहलुओं की तरफ जाते हैं जिससे ज़बान को सही तौर पर पढ़ सकें, सही तौर पर बोल सकें, तब फिर हमें इन कवायद पर नज़र करनी होती है। और यही वजह है कि हम अपनी क्लासरूम टीचिंग पे जो है उर्दू कवायद को भी शामिल करते हैं।
सर, अक्सर ऐसा कहा जाता है, लोग कहते हैं कि हमारी जो भाषा है, अगर हमें वो भाषा आती है तो हमें उसका व्याकरण पढ़ने की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी बिल्कुल।
लेकिन फिर भी कक्षाओं में हम व्याकरण पढ़ाते हैं।
हाँ, उसकी वजह है, उसकी वजह ये है, जैसा मैंने अभी अर्ज़ किया कि जिनकी अपनी मादरी ज़बान, मादरी ज़बान जो ज़बान घर में बोली जा रही है, जो घर से वो शुरू से सुनता हुआ चला आ रहा है, उस ज़बान के जितनी भी अफ़आल हैं, उनकी जितनी भी तराकीब है, जितने उसूल हैं, ज़ाब्ते हैं, उसको हूबहू ख़ुद ब खुद उसको आ जाते हैं और वो उसी की ये तरह से जो है वो ज़बान को बोलना शुरू कर देते हैं, ज़बान का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। लेकिन उसमें भी बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जो जिनकी तरफ तवज्जो नहीं दी जाती है कि सिर्फ बोलने की हद तक या लिखने की हद तक तो उसको मालूम होते हैं, लेकिन बाकी और भी ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिनका अभी जिक्र करेंगे, आ, उस पर भी गौर करना ज़रूरी है ताकि हम बेहतर जो है तरीके से ज़बान को बोल सकें, लिख सकें और पढ़ सकें।
हम्म। हाँ जी।
और यही वजह है कि शुरू से ही जब बच्चा स्कूल में दाखिल होता है तब जो ज़बान की बुनियादी चीज़ें हैं उसको सिखानी शुरू हो जाती हैं। और अगर इस पूरे पस मंज़र को सामने रखें तो हम देखते हैं कि इस कवायद के कई एक हिस्से हैं जिसको हम अलग अलग हिस्सों की शक्ल में इसका शुमार करते हैं।
हम्म।
जैसे सबसे पहले उसमें इल्म हिज्जा आता है।
हम्म।
इल्म हिज्जा में हम अल, जो हरूफ हैं उनके बारे में, हरूफ की अदायगी के बारे में, हरूफ की शक्लों के बारे में इस सब पर ज़िक्र करते हैं और उसकी मालूमात फ़राहम की जाती है। हरूफ हिज्जा के बाद इल्म सर्फ़ है। इल्म सर्फ़ में भी जो है आगे बढ़कर हम लफ्ज़ कैसे बनते हैं, लफ्ज़ की तश्कील कैसे होती है और उनकी शक्लें कैसे बदलती है, उसके चोले कैसे, मतलब लफ्ज़ों से फिर जुमले बनते हैं। तो ये इन तमाम चीज़ों का फिर उसके बाद इल्म नहव पर आते हैं। ये इस ये तरतीब है जो इस तरह से आगे चलती रहती है और इसका मकसद यही होता है कि तरतीब वार ज़बान की जो खूबियाँ हैं उसको सिखाया जा सके और बच्चे के जहन नशीन करे और आगे जाकर वो एक उसकी ज़बान अच्छी हो सके, वो अपनी बात को बेहतर तरीके से अदा कर सके, ज़बान की बारीकियों का उसको इल्म हो जाए, ज़बान की जो खूबियाँ हैं वो उसको मालूम हो। और यही वो मकसद होता है जो हम अपनी क्लासरूम टीचिंग में उर्दू कवायद को पढ़ाते हैं और उस पर ज़ोर देते हैं। एक सबसे बड़ी चीज़ ये है कि कवायद को कभी अलग से नहीं पढ़ाया जाता है। कवायद को जब हम ज़बान पढ़ा रहे होते हैं तो जो सबक हम पढ़ा रहे होते हैं उसके साथ ही उसके मतन, उसके टेक्स्ट के ज़रिए ही हम कवायद के जो उसूल हैं वो बताने की कोशिश करते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि वही एक बेहतर तरीका है जिसके ज़रिए हम मिसालों के ज़रिए सियाक व सबाक में, कॉन्टेक्स्ट में जो है हम उसूल को बता सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
मिसाल के तौर पर अगर हम बच्चे को इस्म बताना चाहते हैं तो एक तरीका तो ये हुआ जिसको हम इस्म की तारीफ़ बता दें कि किसी जगह, इलाके, नाम के शख्स के नाम को जो है हम इस्म कहते हैं, जो कि ठीक है, ये उसूल उसने याद कर लिया या तारीफ़ उसकी याद कर ली, और लेकिन जब ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जब कहीं इतलाक़ की बात आती है तो वो अगर मिसाल उसके जहन से निकल गई तो वो बहुत मुश्किल होती है कि उसका इतलाक़ कर सके।
हम्म।
ऐसी सूरत में बेहतर ये है कि हम पहले मिसालों का इंतखाब करें। अगर सबक पढ़ा रहे हैं तो उस सबक से ही ऐसी ऐसे जुमले तलाश करें, ऐसे अल्फाज तलाश करें और उस अल्फाज के ज़रिए फिर हम बताएं, देखिए इन अल्फाज की ये खूबियाँ हैं। मिसाल के तौर पर आप किसी एक सबक को लीजिए जो किसी शख्स के बारे में है, मेरा नाम राशिद है, मैं दिल्ली में रहता हूँ, इसी स्कूल में पढ़ता हूँ, इस तरह का अगर एक पैराग्राफ हम सामने रखें तो उसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। तो मैं लड़का हूँ, एक लड़का आ गया, उसके बाद जगह आ गई, उसके बाद नाम आ गया, स्कूल का नाम, इलाका, ये तमाम चीज़ें। अब इनके ऊपर जोर देना है कि इनकी खूबियाँ क्या हैं, क्यों इनको ऐसा क्या, फिर हम उनके ज़रिए बता सकते हैं ये जो नाम है, ये नाम या तो किसी शख्स का है या जगह का है या मकाम का है या कोई और चीज़ है।
हम्म।
तो ये जो है इस्म की ये ये खूबी और इसको हम इसमें ख़ास कहते हैं।
हम्म।
ये इस तरह से जो है कवायद को हम अपनी क्लासरूम की तदरीस में शामिल करते हैं।
जी। तो सर अगर आज के टीचिंग लर्निंग के हिसाब से देखें तो उर्दू ग्रामर को किस तरीके से पढ़ाया जाना चाहिए?
देखिए, ग्रामर के ग्रामर की तदरीस या कवायद की तदरीस के बहुत सारे तरीक़े हैं। दो बहुत आम तौर पर जो दो दो तरीक़े इस्तेमाल किए जाते हैं, एक है डिडक्टिव मेथड और एक है इंडक्टिव मेथड, यानी इस्तिखराजी तरीका और इस्तक़राई तरीका।
ओके।
इस्तिखराजी तरीका वो तरीका है जिसके ज़रिए हम बराह रास्त जो है पहले इस्तिलाह की तारीफ़ बयान कर देते हैं और फिर उसकी मिसाल को वहाँ पर पेश करते हैं और उसके ज़रिए फिर हम ये बताने की कोशिश करते हैं कि इस ये इस्तिलाह है और इसकी तारीफ़ ये है, इसकी मिसाल ये है, इसको जहाँ पर भी हम इस्तेमाल करेंगे।
हम्म।
आ, मिसाल के तौर पर अगर हम कोई लफ्ज़ के बारे में बता रहे हैं तो उसको देखें कि जब एक चार्ट जो है इसको आप नज़र में रखें, लफ्ज़ के बारे में है, यानी हरूफ से शुरू होता है, हरूफ से जुमले बनते हैं और उन जुमलों से जो है दो सॉरी पहले हर्फ है, हर्फ से लफ्ज़ तश्कील पाता है और वो जो लफ्ज़ है वो लफ्ज़ जो है दो तरह का होता है, एक मौज़ू होता है, एक मुहमल होता है। ये दो अल्फाज जो होते हैं, मौज़ू अल्फाज मानी बा मानी अल्फाज कहलाते हैं। वो उसके अलग अलग किस्में होती हैं, उसमें इस्म भी होता है, उसमें फ़ेल होगा, हर्फ होगा, सिफ़त होगी, ज़मीर हो गए, या उससे फिर जुमले तश्कील पाते हैं।
हम्म।
और फिर इसी की तरतीब से हम आगे बढ़ते जाते हैं, यानी इसमें मारफ़ा होगा, इसमें नकरा होगा, तज़कीर व तानीस हो सकती है, उसकी तज़कीर व तानीस वाहिद होगा या जमा होगा। ये ये तमाम चीज़ें अगर सिर्फ एक पर हम पॉइंट करें इसमें मारफ़ा पर, तो इसमें मारफ़ा पे कई एक उसकी शक्लें हैं, कुनियत है, लक़ब है, लक़ब के अलावा ख़िताब है, ख़िताब के साथ साथ जो है तख़ल्लुस है या उर्फियत है, ये ये तमाम चीज़ें आती है। तो अब या तो हम इसको करते ये हैं कि ये पूरी तरतीब जो है बच्चे के ज़हन नशीन करा देते हैं।
और फिर उसके बाद इस पर बात करते हैं कि इसकी ये ये तरकीब होती है, ये तरतीब होती है और इसकी ये मिसालें होती हैं। तो ये वो तरीका है जिसको हम इस्तिखराजी तरीका कहते हैं और जिसको हम बराह रास्त का तरीका कहते हैं, डायरेक्ट पढ़ाने का तरीका यही है, जो हमारा रिवायती तरीका। इसमें मुश्किल क्या होती है कि बच्चे ने अगर इन चीज़ों को ज़हन नशीन कर लिया, मिसालों के साथ ज़हन नशीन कर लिया, इसकी मिसाल ये होगी, लेकिन बाज़ औक़ात अगर ये चीज़ वो इतलाक़ नहीं कर पाए किसी जगह पर या मिसाल भूल जाए खुदा न खास्ता, और फिर उसका जब इतलाक़ करे तो मुश्किल ये है कि वो तमाम चीज़ों को जो है वो आ, हासिल नहीं कर पाएगा जो उसका मकसद है या जो वो चीज़ जानना चाहता है। इसीलिए जो है आ, हमारे एन सी एफ 2005 में कौमी दरसियात का खाका 2005 में सख्ती के साथ एक बात कही गई है कि रटने की जो रिवायत है उसकी हौसला शिकनी करनी चाहिए, उसको बिल्कुल इनकरेज नहीं करना चाहिए। तो ये इसी वजह से इसकी, और दूसरा एक और तरीका है वो है इस्तक़राई तरीका, जिसको हम इंडक्टिव मेथड कहते हैं। ये तरीका एक अमली कवायद जिसको हम कहते हैं। अमली कवायद ये कि आपने सबक के ज़रिए जो है अपनी बात को कही, अपनी ए, ए, उस मतन का इंतखाब किया और मतन के इंतखाब यानी कोई मिसाल रखी और मिसाल के बाद उसकी तारीफ़ बयान की। ये इस चार्ट की मदद से आप ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। ये मैं अपने मिसाल को ही एक अख्ज़ किया और उस मिसाल से उसका नतीजा अख्ज़ किया और उस नतीजे से फिर आप तारीफ़ बयान करते हैं और तारीफ़ उसकी बताने के बाद फिर हम उसका इतलाक़ करते हैं, यानी उसका इतलाक़ कैसे होगा, फिर दोबारा मिसाल की तरफ वापस आते हैं। तो ये वो तरीका है जिसमें हम कहते हैं कि ये इस्तक़राई तरीका है। आ, मिसाल के तौर पर अगर हम कोई ए, आ, अभी जैसे मैंने जिक्र किया था कि इस्म पढ़ा रहे हैं या इसी तरह की कोई और चीज़ हम बताना चाहते हैं बच्चे को, ज़माने के बारे में बात कर रहे हैं, तो ज़माने में हमने बाज़ एक ऐसे जुमले तलाश किए और वो हमने चाहे ब्लैक बोर्ड पे लिखें या हम बच्चों के ज़रिए वो उनको अख्ज़ करवाएं कि ये जुमले कैसे हों। मैं इस कल स्कूल जाऊंगा, मैं कल स्कूल गया था, मैं कल स्कूल जाने वाला हूँ। ये जो जुमले हैं ये ज़माने को बयान कर रहे हैं कि जाऊंगा का मतलब आने वाले कल के बारे में बात है, मैं गया था यानी पिछले कल के बारे में बात है। तो ये जो चीज़ है, और फिर ये मिसाल के ज़रिए हम इसका नतीजा अख्ज़ करते हैं कि इससे नतीजा क्या है, और नतीजे के बाद फिर हम तारीफ़ पर आते हैं कि ये जो है ये इस ज़माने का ज़िक्र है, ये माजी का ज़िक्र है, माजी का ज़माना है, ये मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं या हाल की बात कर रहे हैं। तो ये ज़माने का फ़र्क होता है। और फिर उसके बाद उसका इतलाक़ करते हैं कि अगर इस तरह की चीज़ें हमने ज़हन नशीन कराई, फिर उसका इतलाक़ वो कैसे करेंगे, कैसे उसके एग्ज़ाम्पल या अपने जो आसपास के जो आ, उनके सामने जो मिसालें मौजूद हैं उन मिसालों के ज़रिए जो है उसका इतलाक़, और फिर हम वापस मिसाल की तरफ। तो ये एक सबसे बेहतर तरीका है और आजकल इसी तरीके को जो है हम लोग अपनी क्लासरूम टीचिंग में इस्तेमाल कर रहे हैं, पढ़ने पढ़ाने के तरीके में इस्तेमाल करते हैं और इसको ही अमली कवायद के शक्लें दी जाती। एक और तरीका भी है, इम्तिज़ाजी तरीका। इम्तिज़ाजी तरीके में इन दोनों में से कुछ चीज़ों को लेकर के जो है आगे बढ़ने की कोशिश, क्योंकि हर तरीका अपने आप में मुकम्मल नहीं होता है और जैसी नवैयत क्लासरूम की होगी, जैसी सब्जेक्ट का तकाजा होगा, जैसे मतन का तकाजा होगा, उसी के तरीके से हम जो है अपने पढ़ने पढ़ाने के तरीक़ों को इस्तेमाल करते हैं। तो ये यही वजह है और यही करना ही चाहिए और हम लोग यही अपनी क्लासरूम टीचिंग भी करते हैं।
आ, सर यहाँ पे दो प्रश्न आया है। पहला है शिप्रा मिश्रा जी का who is a B L Ed student और वो समझना चाहती हैं can you help us to understand the best teaching method for Urdu grammar and also what kind of problem we can face in the classroom.
जी। जी अच्छा सवाल है। अभी हम इस पर ही बात भी कर रहे थे कि उर्दू कवायद की तदरीस के तरीके कौन कौन से जो आमतौर पर हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। ज़ाहिर है उनको जवाब भी मिल गया होगा। सबसे बेहतर तरीका यही है जिसको हम इस्तक़राई तरीका कहते हैं। इस्तक़राई तरीके का जिसका हम सब लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और यही अमली कवायद का हिस्सा भी है। और कवायद को हमेशा जो है अमली कवायद के तौर पर ही पढ़ाया जाना चाहिए। सबक जो भी हम पढ़ा रहे हैं, चाहे वो नस्र है, चाहे वो शायरी का हिस्सा है, अगर शेरी हिस्सा है तो उसके ज़रिए किसी शेर की मदद से, मिसरे की मदद से जो है हम कवायद का कोई उसूल उनको बता सकते हैं। नस्र का हिस्सा है तो हम उस मतन में से, चाहे वो कहानी है, चाहे वो मजमून है, नावल का कोई हिस्सा है, वहीं से हम इक़्तिबास इस तरह से अख़ज़ करेंगे और उस मतन की रोशनी में जो है कवायद के उसूल को बताते हैं। यानी कवायद को अलग से पढ़ाने की इजाज़त नहीं है, बल्कि सबक के साथ ही पढ़ाया जाना चाहिए। क्योंकि उसमें होता ये है कि हम ये समझ सकते हैं कि अल्फाज किस तरह से अपनी शक्लें बदलते हैं, अल्फाज की शक्लें अलग अलग और किस तरह से जो है वो अपने चोले बदलते हैं। यानी एक मतन में अगर उसको रखा जाता है तो उसकी माने कुछ और होते हैं, दूसरे सियाक में अगर उसी लफ्ज़ को हम इस्तेमाल करते हैं तो उसके माने दूसरे होते हैं। तो लिहाजा कॉन्टेक्स्ट जो है, जो मौजू है उसका, वो ख़ास अहमियत रखता है और उसी सूरत में जो है हमें उस सबक को पढ़ाया जाना चाहिए। तो कवायद पढ़ाने के लिए बेहतर तरीका वही है कि हम इसको अमली कवायद की शक्ल में पढ़ाएं। और रही मुश्किल की बात, तो बच्चों के सामने अगर हम कोई बात उनके साथ डिस्कस करते हैं, उनके साथ शेयर करते हैं, तो दिलचस्पी उनकी तभी बरकरार होगी जब हमारी बात कहने में या जो बात वो सीख रहे हैं उसमें उनको कोई लुत्फ़ हासिल हो। ये लुत्फ़ आमोज आमोजिश जो है वो ख़ास अहमियत रखती है यहाँ पर। लुत्फ़ आमोज आमोजिश में ये है कि कोई भी चीज़ तभी हम बेहतर तरीके से समझ सकते हैं जबकि हमें उसमें अपनी वाबस्तगी ज़ाहिर हो। और ये जो अमली शमूलियत है, जो उसमें अपना पार्टिसिपेशन तभी हो सकता है जब हम बच्चों के ज़रिए या उनकी शिरकत के साथ कोई चीज़ को समझने की कोशिश करें। और कवायद में भी यही उसूल कार फरमा होता है कि जब तक बच्चों के ज़रिए हम वो चीज़ों को नहीं हासिल करेंगे, चाहे वो सवाल व जवाब का तरीका हो, चाहे चार्ट बनाने का तरीका हो या मिसाल और अक्स करने का तरीका हो, अगर बच्चों की मदद से हम वो चीज़ें करते हैं तो उनकी अमली शमूलियत होती है और वो उस चीज़ को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं।
राइट।
दूसरी चीज़ ये है कि अगर हम आ, मिसालों के ज़रिए, चाहे वो चार्ट की शक्ल में हो, चाहे डायग्राम की शक्ल में हो, बहुत सारे ऐसे कवायद के तो बेशुमार इस तरह की मिसालें मौजूद हैं कि एक एक चीज़ बताने के लिए कई एक मिसालें तैयार की जा सकती हैं, चार्ट तैयार किए जा सकते हैं, डायग्राम तैयार, और बहुत सारी चीज़ें इंटरनेट पर भी मौजूद हैं जो हम लोग बराबर देखते रहते हैं और हमारे सामने यूट्यूब पर पिछले दिनों बहुत सारे प्रोग्राम इस तरह के आए हैं कि कवायद को सिखाने के लिए, कवायद का कोई एक पहलू सिखाने के लिए क्या क्या तरीके उसमें मौजूद, हम उन सब का इस्तेमाल करना चाहिए। और बेहतर तभी है बच्चों की जो दिलचस्पी है उसी वक्त कायम रह सकती है जब वो उससे वाबस्ता होंगे या उनके अपने जुड़ने का उसमें एहसास होगा।
सर एक और प्रश्न लेते हैं, साहिबा जी का है, वो टीचर हैं बाय प्रोफेशन।
जी।
उनका पूछना है, few students in my class are not capable of pronouncing Urdu शब्द। उनकी कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो कि प्रोनाउंस नहीं कर पाते उर्दू शब्द, तो वो फ्रस्ट्रेटेड फील्स कर, फील करती हैं समटाइम। तो because even after putting a lot of effort I am not getting the result I I should get, what should I do? Should I force them और should I let them not learn it?
देखिए, बहुत अच्छा सवाल है और ये कमोबेश जो है ज़्यादातर जगहों पर ये मसला सामने आता है। ये मसला है तलफ़्फ़ुज़ का, उर्दू लफ्ज़ों का तलफ़्फ़ुज़ कैसे। अब लफ्ज़ में ज़ाहिर है हर्फ शामिल है और उस हर्फ की सही आवाज़ की अदायगी, हर्फ की आवाज़ की अदायगी की जहाँ तक बात है तो उसके लिए जो है सौती तरीका इस्तेमाल करना होता है, इल्म सौतियात जिसको आप फोनेटिक्स कहते हैं, कि उसका मखरज, सही मखरज क्या है वो हमें मालूम होना चाहिए। जिस तरह से हम आवाज़ों को अदा करते हैं तो आमतौर पर सत्रह मखारिज बताए गए हैं, तो उन मखारिज में किस जगह से कौन से कौन सी आवाज़ अदा होगी। तो एक तो वो है कि वो हर्फ की आवाज़ की सही अदायगी हो। दूसरी चीज़ जो इसमें है मुश्किल जो होती है वो तलफ़्फ़ुज़ में लफ्ज़ों का तलफ़्फ़ुज़ इमला के ऊपर है, वो इमाला अगर हमें सही मालूम है तो हम उसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इब्तिदाई जमातों की किताबों में अगर आप देखें तो उसमें लाज़मी तौर पर जो है अल्फाज के ऊपर, यानी अल्फाज जो लिखे होंगे उसमें हर्फ के ऊपर एराब का इस्तेमाल होता है, यानी ज़बर, ज़ेर, पेश, ये जो है एराब इसलिए होते हैं कि उस हर्फ की आवाज़ किस तरह से अदा करनी है।
Hmm.
और इन सब के लिए ज़रूरी है कि हम उस हर्फ को मिलाकर किस तरह से अदा करेंगे। कोई लफ्ज़ है, अगर उसके तलफ़्फ़ुज़ में थोड़ा सा फ़र्क हो जाएगा तो लाजमी है कि उसके मानी बदल जाते हैं। अगर मुल्क है एक लफ्ज़, अगर मिल्क पढ़ेंगे तो उसके मानी बिल्कुल अलग हैं, मलिक के माने अलग हैं, मुल्क के माने अलग हैं। तो ये जो तलफ़्फ़ुज़ का मामला है वहाँ पर हमें ध्यान रखना होता है कि उसका सही तलफ़्फ़ुज़ क्या है। और ये ज़्यादातर दुश्वारी जो पेश आती है वो इसलिए कि हमें शुरू में इस बात की तरबियत नहीं होती कि हम उसके ऊपर सही एराब लगाकर पढ़ते हैं। तो लिहाजा हमें बच्चों को चाहिए कि मश्क इस तरह से कराएं कि वो सही तलफ़्फ़ुज़ उस लफ्ज़ का अदा करें, पहली चीज़। दूसरी चीज़, धीरे धीरे जब वो लफ्ज़ बार बार इस्तेमाल होते हैं तो वो उसी तरह उसके मुहावरे में आ जाते हैं। जब वो मुहावरा हो जाता है उसका या उसको आदत पड़ जाती है तो वो फिर इस तरह की गलती नहीं करते।
हम्म।
एक और इसमें दुश्वारी पैदा होती है जिसको अक्सर लोगों ने शिकायत की है कि वो इलाके की वजह से भी तलफ़्फ़ुज़, तो इलाका कोई माने नहीं रखता किसी भी ज़बान में। ज़बान की अपनी अहमियत है, अपनी खूबी है और हर ज़बान की अपनी खुसूसियात होती है। इलाका जो असर करता है वो मखारिज की वजह से, क्योंकि हमारे ये जो आज़ाए सौत हैं वो इलाके के एतबार से, जोग्राफियाई माहौल के एतबार से, हमारी अपनी तरबियत के एतबार से तरतीब पाते। तो बहुत सारे आवाज़ों की अदायगी हम उस शक्ल में नहीं कर पाते जिस तरह से हमें करनी चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि हमारी इस तरह की मश्क हो जाती है कि हम किसी लफ्ज़ को आ, किसी अलग अंदाज से, किसी अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उससे माना अगर बदलते हैं तो दुश्वारी है। अगर माना नहीं बदलते हैं तो इसमें कोई दुश्वारी नहीं है। मिसाल के तौर पर दक्कन के लोग हैं, उनके अपने बोलने का अंदाज़ बिल्कुल अलग है।
हम्म।
ईस्टर्न यूपी, ईस्टर्न इंडिया के लोग हैं या बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश, ये जो इलाके हैं इनके अलग एक वो है। तो ये उस ज़बान की खूबी है, ये इसको कतई ये नहीं है कि इससे कोई दुश्वारी पैदा होती है या इससे किसी किस्म की एहसास कमतरी पैदा हो, बल्कि ये उस ज़बान की खूबी है और उसी अदा से, उसी अंदाज से जो है उसको सीखना चाहिए। हाँ, कोशिश ये होनी चाहिए कि धीरे धीरे जो मेयारी तलफ़्फ़ुज़ कायम किया गया है उस लफ्ज़ का, वो उसको अदा करे, और ये मश्क के ज़रिए मुमकिन है। ये
सर, हमारे एक व्यूअर का भी प्रश्न थोड़ा रीजनल इन्फ्लुएंस से रिलेटेड है।
जी।
आ, हमें दिक्कत होती है उर्दू बोलने या सीखने में क्योंकि लोग हमारा मखौल उड़ाते हैं। जब मैं उर्दू बोलता हूँ तो उसमें क्षेत्रीय इन्फ्लुएंस होता है। मैं बिहार से हूँ तो ऐसे में क्या करूँ?
जी, अभी मैंने जिक्र किया, आ, बिल्कुल वाजिब है ये इस तरह की जो चीज़ें।
आ, होती हैं, लेकिन ये इससे कोई एहसास कमतरी या कहना चाहिए किसी तरह की निगेटिविटी नहीं है, बल्कि मैंने कहा कि ये इलाकाई असर है और ये हमारी ज़बान की खूबी है। बोलने की हद तक है, लेकिन लिखने की हद तक कहीं नहीं है। जब पढ़ने लिखने की बात आती है तो हम ज़बान को उसी तरह से लिखते पढ़ते हैं जिस तरह से दूसरी इलाकों के लोग हैं, चाहे वो दक्कन के हों, चाहे बिहार के हों, या सभी जगह पर लिखने की हद तक कोई दुश्वारी नहीं है। हाँ, बोलने की हद तक ज़रूर है, जिसका मैंने अभी जिक्र किया कि उसके वो जोग्राफियाई जो मामलात हैं और जो अपने मखारिज की अदायगी की जो सूरत है, जो तरबियत है, उसका एक फ़र्क पड़ता है और वो लहजे का फ़र्क होता है सिर्फ, और इसमें कोई ऐसी हाँ गलत अगर तलफ़्फ़ुज़ है तो वो शायद मुश्किल पैदा होती है। मखौल उड़ाने की बात तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ज़बान का मामला तो ऐसा है कि वो आ, हमेशा रंग बदलती ही रहती है। बहुत सारे ऐसे अल्फाज उसमें उर्दू में ऐसे आए हैं जो इस्तेमाल करते करते जिनका गलत तलफ़्फ़ुज़, जो तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं, गलत तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन जो तलफ़्फ़ुज़ जिसका सही नहीं और हम उसको इस्तेमाल करते करते वो आज हमारे यहाँ राइज हैं और उसी तरह शक्ल में उसी आवाज़ के साथ उसकी अदायगी होती है उन लफ्ज़ों की। तो ये ये चीज़ें हैं और मेरे ख्याल से इसमें कोई दुश्वारी नहीं है।
हम्म।
हाँ, कोशिश ये करनी चाहिए कि हम जहाँ तक हो सके सही अदा करें, सही तरीक़े से अदा करें, सही लब लहजा इख्तियार करने की कोशिश करें। तो मेरे ख्याल से ये कोई ऐसी मखौल उड़ाने वाली बात नहीं है।
सर, जब लैंग्वेज की क्लासेस होती हैं स्कूल में तो अक्सर हमें ज़ोर दिया जाता है कि आपकी प्रोनाउंसिएशन सही होनी चाहिए, तभी आप उसको सही ढंग से लिख सकते हैं। जैसे कि कुछ शब्द हमारी पहचान में होते हैं तो हम उसको सही लिख देते हैं, लेकिन कोई नया शब्द आता है कक्षा के एजुकेशन के दौरान, जब हमारे पास नया शब्द आता है तो टीचर्स बोलती है अगर प्रोनाउंसिएशन करेक्ट होगी तभी आप उसको सही ढंग से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये बात कैसे वैलिड है?
देखिए, ज़बान को दो तरह से आ, देखते हैं हम लोग। देखिए, जिस तरह से हम बोलते हैं उसी तरह हम लिखते हैं और जैसा लिखते हैं वैसा ही हम उसको पढ़ते हैं। ये एक उसूल है और सब अपनी जगह पे उसूल दुरुस्त हैं। लेकिन जब हम किसी लफ्ज़ को पहली बार सुनते हैं या पहली बार पढ़ते हैं तो लाजमी है कि हमें उस लफ्ज़ की अदायगी से इतनी वाकफियत नहीं हो। हाँ, अगर उस पर ज़ेर, ज़बर या एराब मौजूद है तब तो हम उसको सही पढ़ेंगे, लेकिन हो सकता है कि उस पर वो चीज़ ना मौजूद है तो गलती हो सकती है। लेकिन जब हम उसका सही माखज़ मालूम करते हैं कि इस लफ्ज़, ये लफ्ज़ जो है वो किस तरह से तरतीब पाया है, इसका असल माखज़ क्या है, और फिर उस एतबार से जब हम उसकी तसीह करते हैं तो ज़ाहिर है इसमें कोई दुश्वारी नहीं होती है, क्योंकि लफ्ज़ जो है वो अपनी शक्लें बदलते हैं, जैसी जैसी नई नई चीज़ें हमारे सामने आती जाती हैं वैसे ही जो है उनकी अपनी सूरतें भी बदलती चली जाती हैं और एक लफ्ज़ से मुख्तलिफ़ अल्फाज तश्कील पाए, जिसको आप सेमेंटिक चेंजेस कहते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं उसके साथ।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन क्लासरूम टीचिंग में जहाँ तक बात है, हम क्लासरूम के अंदर बच्चों पर ये ज़ोर देते हैं कि सही तलफ़्फ़ुज़ हो, बिल्कुल सही तलफ़्फ़ुज़ हो और मेयारी तलफ़्फ़ुज़ हो, तो ये इब्तिदाई जमात में बेमाना बात है, इतना ज़रूरी नहीं है। और एनसीएफ में ख़ास तौर से इस बात का ज़िक्र किया गया है कि इब्तिदाई सतह पर रोकने और टोकने की आदत से गुरेज़ किया जाना चाहिए। रोकना टेकना ये कि उस वक्त जो हमारी ज़रूरत होती है वो ये कि बच्चे के अपनी बात कहने की सलाहियत फ़रोग़ पाए, वो अपनी बात को कह सके, अपनी चीज़ों को बयान कर सके, अपने गौर फ़िक्र को तरतीब उसको जो है उस में पुख्तगी ला सके। तो ऐसी सूरत में अगर हम वहाँ पर रोक कर उसकी लफ्ज़ों को तो उसकी गलत अदायगी के ऊपर टोक करके जो है हम उसको उसको अपनी सोचने समझने की सलाहियत को जो है या उसकी बोलने की सलाहियत को मजरूह करते हैं, जो कि नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि कोशिश ये की जाना की जानी चाहिए कि ऐसी कुछ तराकीब इस्तेमाल करी जाए या ऐसी तदाबीर इस्तेमाल की जाए जिससे वो अपने तलफ़्फ़ुज़ को सही कर सके।
हम्म।
लेकिन उसकी वो जो बोलने की सलाहियत है, अपनी बात कहने की सलाहियत है, अपनी चीज़ों को सामने रखने की सलाहियत है, वो हरगिज़ मजरूह नहीं होनी चाहिए। ये इब्तिदाई जमात पर बेहद ज़रूरी है।
हम्म।
जैसे जैसे वो दूसरी जमातों में बच्चा आता जाता है तो वो उसका तलफ़्फ़ुज़ अपने आप दुरुस्त होता जाता है और ये बराबर मश्क इसके लिए बेहद ज़रूरी है। अगर हम इस तरह की मश्कें तैयार करते हैं और बच्चों के साथ जो है एक्सरसाइजेस करते हैं और उनके साथ इस तरह की सरगर्मियाँ अंजाम देते हैं तो ज़ाहिर है वो अपने तलफ़्फ़ुज़ को बेहतर बनाते हैं।
हाँ जी।
ये तमाम चीज़ें उसमें ज़रूरी हैं।
सर, उर्दू नस्र की कवायद और उर्दू शायरी की कवायद, इन दोनों की कवायद को पढ़ाते समय किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए?
देखिए, पहली चीज़ तो कवायद तो एक ही होती है।
हम्म।
हाँ, नस्र में जो कवायद जब हम पढ़ा रहे होते हैं, नस्र का कोई पैराया या नस्र का कोई हिस्सा, तो उसकी कुछ आदाब अलग होते हैं, क्योंकि नस्र बिल्कुल अलग है। शायरी की अपनी बहुत सारी खूबियाँ हैं, उन शायरी की जो उसूल हैं उनको, जिसको हम फ़न शायरी कहें, फ़न शायरी अगर कहें तो वो लफ्ज़ वो बात अलग हो जाती है कि फ़न शायरी में शेर की खूबी, शेर कैसे बनता है, शेर की खूबी क्या होती है, उसके जो लवाजिम है वो क्या क्या है, यानी ये एक पूरी तरतीब है जिसके ज़रिए हम उसकी बात करते हैं।
हम्म।
तो ये दोनों अलग अलग सूरतें हैं। तो मैंने अर्ज़ किया था शुरू में कि कवायद के बहुत सारे हिस्से हैं। इल्म हिज्जा जिसमें हम हरूफ तहज्जी और हरूफ के बारे में बात करते हैं, इल्म सर्फ लफ्ज़ की तश्कील के बारे में बात करते हैं, इल्म नहव, नहव में हम जुमलों, जुमलों की साख्त, जुमलों का इस्तेमाल, उस पर बात करते हैं। फिर आते हैं इल्म बलागत पर। इल्म बलागत में जो शेरी मुहासिन हैं, जो खूबियाँ हैं, उन सब का की वजाहत की जाती है। और उसके बाद इल्म उरूज़ की बात करते हैं। अरूज़ जो है वो जो शेर की जो खूबियाँ हैं, शायरी के अंदर जो खूबियाँ हैं, तख्ती करना, उसके औज़ान, रुकन, ये, ये तमाम जो अरकान वगैरह हैं, इन सब की तश्कील कैसे होती है और कौन-कौन सी चीज़ें, ये सब उरूज़ का हिस्सा होते हैं, जिसकी वजह से हम ये, जिसकी मदद से हम ये तय करते हैं कि ये शेर जो है इसका वज़न में है, इसकी बहर है या बहर में है या बहर से ख़ारिज है। इस तरह की जो तमाम चीज़ें हैं वो काफ़ी लंबी बहस है उस पर और उसको करते हैं। तो जब हम क्लासरूम में जिस तरह का भी सबक पढ़ा, अगर नस्र का पढ़ा रहे हैं तो उसके वो आदाब हमें लिहाज में रखने पड़ेंगे जो नस्र के लिए होती हैं और जो उसकी कवायद, यानी ज़बान को बेहतर, असल मकसद है ज़बान को बेहतर बनाने की कैसे सूरतें होंगी। शायरी का अगर कोई हिस्सा पढ़ा रहे हैं, चाहे वो गज़ल पढ़ा रहे हों, चाहे नज़्म पढ़ा रहे हों, चाहे रुबाई है या इस तरह का कोई भी शेरी हिस्सा है, तो उस शेरी हिस्से को पढ़ाते वक्त जो उससे जुड़ी हुई खसूसियात हैं, जो उससे जुड़े हुए उसूल हैं, उसको जो है बताना होता है। और उस्ताद के लिए, मुअल्लिम के लिए ये बेहद ज़रूरी है कि इन तमाम चीज़ों का उसको इल्म हो, और जब उसको इल्म होगा तभी वो अपने तलबा को, अपने तालिब इल्मों को बेहतर तरीके से, दिलचस्प तरीके से, खूबसूरत तरीके से जो है वो उनको इन तमाम चीज़ों को सिखा सकता है, उनके साथ शेयर कर सकता है और उसको अपनी दर्स व तदरीस के अमल में जो है शामिल कर सकता है।
हम्म।
ये बेहद ज़रूरी चीज़ है।
तो आज हमने जाना उर्दू कवायद की तदरीस के बारे में और सर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ हमारे आज के इल्म के काफ़िले का अंत होता है और अगर आपके कुछ सुझाव या प्रश्न हैं आज के एपिसोड से जुड़े हुए तो आप हमें हमारे टोल फ्री नंबर या ईमेल आईडी के द्वारा संपर्क कर सकते हैं। हम काफ़ी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी अवेलेबल हैं, जैसे कि यूट्यूब के थ्रू आप हमें संपर्क कर सकते हैं, NCERT official, Facebook page, Twitter पर भी हम अवेलेबल हैं, आप हमसे वहाँ से भी संपर्क कर सकते हैं, अपने सुझाव और प्रश्न हमें वहाँ से भी भेज सकते हैं। और इसी के साथ मैं आप सबसे विदा लेती हूँ, तब तक देखते रहिए किशोर मंच।